Good morning students, myself Sarita Chauhan. Today I will teach you maths. Please let's open your books. Student आज Maths में हम पढ़ेंगे वर्कशीट नंबर वन। ये आपका रिवीजन है एक तरीके का, ये सब पहले आप कर चुके हैं और इसको ये रिवीजन के तरह से आपको करने को दिया गया है। तो फर्स्ट में आपका रीअरेंजिंग द डिजिट्स, डिजिट्स को रीअरेंज करना। Rearrange the digits in correct order to match the correct number. तो और यहाँ पे डिजिट्स दी हुई हैं, इनको रीअरेंज करके इन्हें लिखना है, मैच करना है। ये मैं आपको क्लास में वर्कशीट करवा चुकी हूँ, जिन बच्चों ने नहीं किया है वो इसे कंप्लीट करेंगे। तो फर्स्ट आपका दिया है टू हंड्रेड सिक्सटी थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे क्या दिया, six three hundred sixty two, इनको अरेंज करके लिखना है यहाँ पर। तो यहाँ पर लिखा टू हंड्रेड सिक्सटी थ्री। फिर है फोर हंड्रेड फिफ्टी टू, तो फाइव हंड्रेड ट्वेंटी फोर लिखा है, तो इसे अरेंज करके लिखेंगे फोर हंड्रेड फिफ्टी टू। मीन्स जो आपके ये दिए हुए हैं नंबर नेम दिए हुए हैं, इसके अकॉर्डिंग हमें यहाँ पे न्यूमरल्स फिल करने हैं। जैसे नाइन हंड्रेड सिक्सटी तो nine hundred sixty, three hundred twenty तो थ्री हंड्रेड ट्वेंटी, इस तरह से ये आपको फिल करना है। ओके, ये आपका यहाँ तक मैंने बताया, आगे का आप अपने आप से कंप्लीट करेंगे। ठीक, वर्कशीट नंबर टू देखिए। वर्कशीट नंबर टू में ऑड और इवन नंबर्स के बारे में बताया गया है। ठीक है, तो Mister Johnson can catch only those fish which have which have odd numbers. Colour the fish which he can catch. यही मिस्टर जॉनसन बैठे हैं और यहाँ पे देखिए बहुत सारी फिशेज हैं और मिस्टर जॉनसन उन्हीं फिशेज को पकड़ेंगे जो कि ऑड नंबर्स हैं। और ऑड नंबर्स कौन से होते हैं? ऑड नंबर्स होते हैं जो टू से डिवाइड नहीं होते हैं, और इवन वो होते हैं जो टू से डिवाइड होते हैं। जैसे कि one, three, five, seven, nine ये हमारे ऑड नंबर होते हैं, और two, four, six, eight, zero ये हमारे इवन नंबर्स होते हैं। इन्हीं से आगे हम और नंबर बता बनाते हैं। जैसे वन, वन के साथ इलेवन बनता है, ट्वेंटी, क्योंकि इनमें लास्ट में वन नंबर आएगा, twenty one, thirty one, forty one, fifty one, three, thirteen, twenty three, thirty three, इसी तरह से नंबर्स बने। के लास्ट जो हमारे नंबर आते हैं इनमें हम देखते हैं वो हमारे इवन नंबर्स हैं या ऑड नंबर्स हैं, इसलिए हम उससे उन नंबर्स को पहचानते हैं। तो यहाँ देखिए इतनी सारी फिशेस दी हैं, ध्यान से देखिए इनमें कुछ फिशेस में टिक लगे हुए हैं जो आपके ऑड नंबर्स हैं, तो इन फिशेस को आपको कलर करना है। ओके, तो ये आपका होमवर्क है, ये आप अपने आप से करेंगे। पेज टर्न कीजिए।
यह है आपकी वर्कशीट नंबर थ्री, जो है प्लेस वैल्यू। प्लेस वैल्यू क्या होती है, ठीक है। Choose two correct eggs from the bottom of the page to put in each basket using the given place value. One is done for you. यहाँ देखिए नीचे एग्स दिए हुए हैं, तो कह रहे हैं यहाँ पे इन बकेट्स में प्लेस वैल्यू जिस हिसाब से ये बताई जाएगी उसकी अकॉर्डिंग यहाँ से एग्स को चूज़ करना और इन बास्केट्स में रखना है, फिल करना है उसको। तो यहाँ फर्स्ट में आपका दिया हुआ फाइव और सेवन हंड्रेड प्लेस, फाइव और सेवन जो हंड्रेड की प्लेस पे है, तो देखिए हंड्रेड की प्लेस पे वंस टेंस हंड्रेड, ठीक है। तो क्या है five hundred twenty eight, five hundred की प्लेस पे है और आपका सेवन हंड्रेड एटी सेवन आपका हंड्रेड की प्लेस पे है। तो दो ये दोनों यहाँ पे देखिए फिल किए हुए हैं। इसी तरह से सिक्स और ज़ीरो इन वंस प्लेस, सिक्स और ज़ीरो जहाँ वंस की प्लेस पे होगा तो सिक्स वंस देखिए, अब जैसे सिक्स हंड्रेड सिक्स, सिक्स देखिए वंस की प्लेस पे है तो ये यहाँ आ जाएगा और आपका हंड्रेड में देखिए ज़ीरो हमारा वंस की प्लेस पे है तो ये यहाँ पे आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट इस तरह से देखिए एट और नाइन इन हंड्रेड प्लेस, एट और नाइन जो हमारा हंड्रेड की प्लेस पे होगा, तो देखिए एट, देखिए एट ये हंड्रेड की प्लेस पे है, वंस टेंस हंड्रेड, तो ये यहाँ पर आ जाएगा। और सेकंड हमारा है नाइन, तो नाइन हंड्रेड एट, तो ये हमारा यहाँ पर आ जाएगा। नेक्स्ट आपका है वन, ओ सॉरी फोर और सिक्स इन टेन प्लेस, जहाँ टेन की प्लेस पे फोर और सिक्स आ रहा हो, देखिए देखिए one forty five ones tens, tens की प्लेस पे आ गया, तो ये हमारा यहाँ पे फिल होगा। और नेक्स्ट आपका है देखिए कहाँ है ये, ठीक है, ये हमारा यहाँ पे आ जाएगा। इस तरह से ये दो बकेट रह गई हैं, इसे आप अपने आप से फिल करेंगे, इनमें से ढूंढेंगे, यहाँ से पढ़ेंगे और अपने आप से फिल करेंगे। Okay, worksheet number four, fun with division. इसमें आपको डिवीजन करना है। Find out which mango will fall in which basket, connect the mango with the basket. आपको ये फाइंड करना है कौन सा मैंगो किस बास्केट में गिरेगा और उस मैंगो को उस बास्केट से कनेक्ट करना है। तो देखिए यहाँ पे बास्केट दी हुई है, एक पे थ्री लिखा है, एक पे फोर फाइव सिक्स सेवन लिखा हुआ है यहाँ पे। तो कौन सा मैंगो किस बास्केट में गिरेगा और ये हम कैसे जानेंगे, तो देखिए इसको इस तरह से करेंगे। जैसे ट्वेंटी एट दिया है और डिवीजन करना है फोर से, फोर को फोर का टेबल पढ़िए, फोर के टेबल में ट्वेंटी एट कब आता है, तो फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट। कितनी बार गया? सेवन टाइम्स। तो सेवन टाइम्स गया है तो किस बास्केट में आएगा? जितने टाइम डिवाइड्स होता है तो ये सेवन वाली बास्केट में आएगा, इसलिए इसको हम ऐसे लाइन करके लाएंगे और सेवन वाली बास्केट पे जोड़ देंगे। ओके, नेक्स्ट देखो, अब लिखा है twenty five divided by five. Five one ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी और फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव। कितनी बार डिवाइड हुआ? फाइव टाइम्स। तो ये कौन सी बास्केट में आ जाएगा? ये फाइव नंबर की बास्केट में, क्योंकि फाइव टाइम्स डिवाइड हुआ है। तो इसको लाइन करके यहाँ से इससे मैच करेंगे। नेक्स्ट आपका दिया है थर्टी और सिक्स, तो सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी। तो थर्टी को सिक्स वाली बकेट में, सिक्स वाली बकेट कहाँ है? ये, इससे ज्वाइन करेंगे। ओके, इस तरह से ये आपको करना है। अब यहाँ पे लिखा है थर्टी सिक्स और नाइन, तो नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन टू ज़ा एटीन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, नाइन फोर ज़ा थर्टी। कितनी बार डिवाइड हुआ? फोर टाइम्स। तो हम इस बास्केट को फोर से कनेक्ट करेंगे। Twenty four divided by six, तो सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर। फोर टाइम्स गया तो इसको हम इससे कनेक्ट करेंगे। ओके, और ये बाकी जो बच्चे हैं ये आप अपने आप से करके इन बास्केट्स में कनेक्ट करेंगे। ओके, पेज टर्न कीजिए स्टूडेंट। ये आपकी वर्कशीट नंबर फाइव। ओके, इसमें आपको ये होमवर्क है, ये आप अपने आप इसमें कलर करेंगे। कर्व्ड एंड प्लेन सरफेसेस, यहाँ पे देखिए सरफेसेस जहाँ पे कर्व्ड है, घुमावदार हैं और प्लेन है, तो यहाँ पे इनमें आपको कलर करना आएगा। जैसे अब जैसे आप देखिए colour red object with curved surface only, जो कर्व सरफेस है, घुमावदार सरफेस है, उसमें आपको रेड करना है। जैसे ये देखिए घुमावदार है, गोला है, ये है रेड। और colour object with plane surface है, जो प्लेन सरफेस का है, जैसे प्लेन है ये, ये इनमें आपको क्या करना है, blue. Colour yellow object with both plane और कर्व सरफेसेस, जिसमें आपका प्लेन सरफेस भी है और कर्व भी है, प्लेन भी है और घुमावदार भी है, उसमें आपको येलो कलर करना है। ओके, तो ये आपका होमवर्क है, ये आप अपने आप करेंगे। तो स्टूडेंट्स ये Maths में आज आपका कोर्स कंप्लीट हो गया है, बुक फिल पूरी हो चुकी है। और जो वर्कशीट मैंने आपको समझाई ये ध्यान से करें और इन्हें कंप्लीट करना है, जो होमवर्क दिया वो कंप्लीट करेंगे। I hope you enjoy my class. Have a nice day.